ओम शांति। आज हम मीठे बाबा की 6 नवंबर 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, बाबा की दृष्टि हद और बेहद से भी पार जाती है। तुम्हें भी हद अर्थात सतयुग और बेहद अर्थात कलयुग से भी पार जाना है। क्या है हद और बेहद के पार? परमधाम घर। तो बाबा कहते हैं इस सृष्टि के हद और बेहद, सतयुग और कलयुग दोनों से पार अब बुद्धि घर में टिके रहे। प्रश्न है, ऊंचे ते ऊंच ज्ञान रत्नों की धारणा किन बच्चों को अच्छी होती है? ज्ञान रत्न तो हम रोज सुनते हैं, ज्ञान सागर स्वयं बाप टीचर हैं तो ज्ञान रत्नों से झोली तो भरते हैं, लेकिन क्या वो ज्ञान रत्नों की धारणा होती है? और बाबा कहते किन बच्चों को धारणा होगी? तो बाबा कहते जिनका बुद्धि योग एक बाप के साथ है, पवित्र बने हैं, उन्हें इन रत्नों की धारणा अच्छी होगी। पवित्रता का आधार भी क्या है? बाबा से बुद्धि योग। तो जब बाबा से बुद्धि योग है, पवित्र बने हैं, तो ज्ञान रत्नों की धारणा अच्छी होगी। इस ज्ञान के लिए शुद्ध बर्तन चाहिए। तो बुद्धि जो है जब पवित्र बने, ज्ञान रतन किस बर्तन में धारण होंगे? बुद्धि रूपी बर्तन में। तो जब वो बर्तन शुद्ध बने, पवित्र बने योग से, तब धारणा हो। उल्टे सुलटे संकल्प भी बंद हो जाने चाहिए। बाप के साथ योग लगाते लगाते बर्तन सोना बने, तब रतन ठहर सके। कई बार बाबा बताते हैं शेरनी का दूध सोने के बर्तन में ठहरता है। ऐसे ही ये जो ऊंच ते ऊंच ज्ञान रतन है, ये शुद्ध पवित्र बुद्धि में ठहरते हैं। तो योग लगाते लगाते जब बुद्धि रूपी बर्तन पवित्र बनता, उल्टे सुलटे संकल्प सब शांत हो जाते, तब बुद्धि में ज्ञान रत्नों की धारणा होती है।
ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों को रूहानी बाप बैठ रोज़ रोज़ समझाते हैं। अभी पीछे बाबा मुरली में कह रहे थे ना कि वैसे तो रोज़ रोज़ समझाने की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन बुद्धि रूपी बर्तन पवित्र ना होने के कारण जो समझाते हैं वो खिसक जाता है, इसलिए रोज़ रोज़ समझाते हैं। ये तो समझाया है बच्चों को, ज्ञान, भक्ति और वैराग्य का ये सृष्टि चक्र बना हुआ है। बुद्धि में ये ज्ञान रहना चाहिए, है ना। ये जो ज्ञान बाबा देते हैं सृष्टि चक्र के आदि मध्य अंत का ज्ञान, और आज बाबा विशेष बता रहे हैं कि सृष्टि चक्र जो है वो ज्ञान, भक्ति, वैराग्य का बना हुआ है। ये बात बुद्धि में रहनी चाहिए। तुम बच्चों को हद और बेहद से पार जाना है। बाप तो हद और बेहद से पार है, उनका भी अर्थ समझना चाहिए ना। रूहानी बाप बैठ समझाते हैं। ये भी टॉपिक समझानी है कि ज्ञान, भक्ति, पीछे है वैराग्य। 2500 वर्ष ज्ञान चलता, 2500 वर्ष भक्ति, फिर भक्ति से वैराग्य आता, फिर ज्ञान मिलता। वो है हद की दुनिया, क्योंकि वहाँ बहुत थोड़े होते हैं। किसको कह रहे हैं बाबा हद की दुनिया? सतयुग को, क्योंकि जो आत्माओं की संख्या है थोड़ी है। फिर आहिस्ते आहिस्ते वृद्धि होती है, आधा समय बाद भक्ति शुरू होती है। वहाँ संन्यास धर्म होता ही नहीं। कहाँ? सतयुग त्रेता युग में संन्यास व त्याग होता नहीं। फिर बाद में सृष्टि की वृद्धि होती है, ऊपर से आत्माएं आती रहती हैं, है ना। तो बाबा सृष्टि चक्र का ज्ञान हमें अंडरलाइन करा रहे हैं। यहाँ वृद्धि होती रही रहती, हद से शुरू होती है और बेहद में जाती है। जब सृष्टि चक्र शुरू होता तो हद है, बहुत थोड़े हैं हम, फिर वृद्धि होते होते बेहद हो जाती, इतना विस्तार, इतनी आत्माएं, इतने पाठधारी सब स्टेज पर आ जाते। बाप की तो हद और बेहद से पार दृष्टि जाती है। अब बाबा को क्या है, बाबा तो परमधाम निवासी है, ना हद में आते ना बेहद में। और बाबा कहते हैं अब मैं तुम्हें वापस ले जाने आया हूँ। मेरी दृष्टि में क्या है कि अब बच्चों को पावन बनाकर घर ले जाओ। जानते हैं हद में कितने थोड़े बच्चे होते हैं, फिर रावण राज्य में कितनी वृद्धि हो जाती है। अब तुमको हद और बेहद से भी पार जाना है।
सतयुग में कितनी छोटी दुनिया है, अब तो घर जाना है ना। बाबा कहते हैं सतयुग में कितनी छोटी दुनिया है, छोटे से खंड पर सभी हैं, वो भी एक एक को कितनी ज़मीन है, क्योंकि बहुत थोड़े हैं। वहाँ संन्यास व वैराग आदि होता नहीं, क्योंकि थोड़े हैं, सुख ही सुख है, तो वहाँ कोई संन्यास वैराग की बात नहीं है। संन्यास व वैराग का कनेक्शन है दुख से। जब दुख होता तो भक्ति, संन्यास की बातें, घर बार छोड़ने की बातें ये शुरू होती। बाद में द्वापर से लेकर फिर और धर्म शुरू होते हैं। संन्यास धर्म भी होता है जो घर बार का संन्यास करते हैं। तो जैसे जैसे दुनिया पतित बनती, दुख बढ़ता, फिर घर बार छोड़ने का भी, क्योंकि हद का वैराग आता। बाबा तो आकर बेहद का वैराग सिखाते, लेकिन वैराग आता है तो संन्यास धर्म बनता जिसमें घर बार छोड़ने की बात उठती। सबको जानना तो चाहिए ना। उनको कहा जाता हठ योग और हद का संन्यास। सिर्फ घर बार छोड़ जंगल में जाते हैं, बाकी कुछ नहीं छूटता। बाकी तो सब कुछ छोड़ने के लिए तपस्या करनी पड़े और तपस्या के लिए ज्ञान चाहिए, बाकी घर बार छोड़ देते हैं। तो हद का वैराग भी अंत में आता, क्योंकि संन्यास धर्म अभी कितने समय पुराना है, हजार वर्ष पुराना। द्वापर से भक्ति शुरू होती है, ज्ञान तो होता ही नहीं। ज्ञान माना सत्युग त्रेता सुख है ना। जब ज्ञान है तो सुख है, कोई भटकना ढूंढना वैराग कुछ नहीं। भक्ति माना अज्ञान और दुख, ये अच्छी रीति समझाना होता है। फिर दुख और सुख से भी पार जाना है। दुख और सुख सतयुग जब हम घर में हैं परम धाम में, तो वो दुख और सुख दोनों से परे अवस्था है। हद बेहद से पार। मनुष्य जांच करते हैं ना, कहाँ तक समुद्र है, आसमान है, है ना, ये सब हद की दुनिया है, है ना। बेहद भी है और हद भी है। बाबा कहते बहुत कोशिश करते परंतु अंत पा नहीं सकते। एरोप्लेन में जाते हैं, उसमें भी इतना तेल चाहिए ना जो फिर वापस भी लौट सके, है ना। तो इस साकारी लोक में भी हद और बेहद है। अगर आसमान को नापने जाए, इस धरती को नापने जाए, तो ये क्या हो जाता, बेहद, जिसका अंत नहीं पा सकते। और बाबा कहते हैं कि फिर मैं तुम्हें इस साकार लोक के हद और बेहद से भी परे ले जाता हूँ।
बहुत दूर तक जाते हैं परंतु बेहद में जा नहीं सकते, है ना। बेहद क्या है? अब बाबा बेहद कह रहे हैं परम धाम को, हद तक ही जाएंगे। तुम तो हद बेहद से पार जाते हो। अभी तुम समझ सकते हो पहले नई दुनिया में हद है, बहुत थोड़े मनुष्य होते हैं, उसको सतयुग कहा जाता है। तुम बच्चों को रचना के आदि मध्य अंत की नॉलेज होनी चाहिए ना, और नॉलेज पूरी बुद्धि में धारण होनी चाहिए कि क्या थी दुनिया, क्या बन गई और अब बाप हमें कहाँ ले जा रहे हैं। ये नॉलेज और कोई में भी है नहीं। तुमको समझाने वाला बाप है। जो बाप हद और बेहद से पार है और कोई समझा न सके। रचना के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं, फिर कहते हैं इससे भी पार जाओ, है ना। बाबा कहते हैं अब फिर सब कुछ समझ लिया, अब बस आत्मा समझ मुझ बाप को घर में याद करो। वहाँ तो कुछ भी रहता नहीं, कितना भी दूर जाते हैं आसमान ही आसमान है। इनको कहा जाता है हद बेहद से पार, कोई अंत नहीं पा सकते। कहेंगे बेअंत, बेअंत कहना तो सहज है, परंतु अंत का अर्थ समझना चाहिए, है ना। किसको कह रहे हैं बेअंत? तो जो फिजिकल वर्ल्ड है उसकी बेअंत की बात होती है कि चलो आसमान का अंत नहीं पा सकते या धरती का अंत नहीं पा सकते। अभी तुमको बाप समझा देते, लेकिन वास्तव में बेअंत क्या है? वास्तव में तो जो भौतिक संसार है उसको ये नहीं कहेंगे ना कि बेअंत है। बेअंत तो तब कहें जब परमधाम की बात हो। तो बाबा कहते अभी तुमको बाप समझ देते। बाप कहते मैं हद को भी जानता हूँ, बेहद को भी जानता हूँ। फला फला धर्म फला फला समय स्थापन हुए हैं। बाबा तो पूरी बेहद की भी सारी डिटेल तिथि तारीख सहित सुना देते हैं। दृष्टि जाती है सतयुग की हद तरफ, फिर कलयुग के बेहद तरफ, फिर हम पार चले जाएंगे जहाँ कुछ भी नहीं। सूर्य चांद के भी ऊपर हम जाते हैं जहाँ हमारा शांति धाम स्वीट होम है। यूँ तो सतयुग भी स्वीट होम है, वहाँ शांति भी है तो राज्य भाग्य सुख भी है, दोनों ही है। घर जाएंगे तो वहाँ तो सिर्फ शांति होगी, सुख का नाम नहीं लेंगे, है ना। शांत बाबा कहते शांति होती है और सुख और दुख दोनों ही नहीं होता। घर, घर माना सुख और दुख से परे। सतयुग में होता है सुख, कलयुग में होता है दुख, और शांति धाम में सिर्फ शांति, न सुख न दुख।
अभी तुम शांति भी स्थापन कर रहे हो और सुख शांति भी स्थापन कर रहे हो, माना स्वर्ग की राजाई भी। वहाँ तो शांति भी है, सुख का राज्य भी है। कहाँ? स्वर्ग में। मूल वतन में तो सुख की बात नहीं है, न सुख की न दुख की। आधा कल्प तुम्हारा राज्य चलता है, है ना। आज बाबा हमें पूरी सृष्टि चक्र की सैर करा रहा है। देखो आधा कल्प क्या था, हद है, छोटी सी दुनिया है और हमारा ही राज्य चलता है। फिर आधा कल्प के बाद रावण का राज्य आता है। अशांति है ही पांच विकारों से, दुख अशांति सब शुरू होती है विकारों से। 2500 वर्ष तुम राज्य करते हो, फिर 2500 वर्ष बाद रावण राज्य होता है। उन्होंने तो लाखों वर्ष लिख दिया है, है ना, उसी को क्या बेअंत बना दिया, एकदम जैसे बुद्धू बना दिया है। 5000 वर्ष के कल्प को लाखों वर्ष कह देना बुद्धि बुद्धूपना कहेंगे ना। जरा भी सभ्यता नहीं है। देवताओं में कितनी दैवी सभ्यता थी, है ना। सभ्यता तो तब हो जब अक्ल हो, जब अक्ल ही नहीं होती तो सभ्यता कैसे होगी, है ना। देह अभिमान, देही अभिमानी या गुण अवगुण का अंतर ही नहीं पता तो सभ्यता कैसे होगी। वो सब अब असभ्यता हो पड़ी है, कुछ नहीं जानते, आसुरी गुण में आ गए हैं। आगे तुम भी कुछ नहीं जानते थे, काम कटारी चलाए आदि मध्यंत दुखी बना देते थे। और इसी को है ना कितना शादमाना करते हैं, कितना सेलिब्रेट करते हैं। काम कटारी के नीचे कटने को है ना जैसे बहुत बड़ा भाग्य समझते हैं। इसलिए उनको कहा जाता है रावण संप्रदाय। दिखाया है राम ने बंदर सेना ली। अब रामचंद्र त्रेता का, वहाँ फिर बंदर कहाँ से आए? और फिर कहते राम की सीता चुराई गई। तो बाबा कहते वहाँ ना बंदर होते ना चोरी होती, ऐसी बातें तो वहाँ होती ही नहीं। ये सारा बे बाबा कहते जीव जानवर आदि चौरासी लाख योनियाँ जितनी यहाँ है उतनी सतयुग त्रेता में थोड़ी होंगी, है ना। ऐसे विकारी जानवर, दुख देने वाले जानवर आदि नहीं होते। बाबा कहते बंदर में तो बहुत विकार है ना, ऐसे विकारी जानवर नहीं होते। ये सारा बेहद का ड्रामा बाप बैठ समझाते हैं। बच्चों को बहुत दूरादेशी बनना है। आज क्या है, आज सारी प्रजातियां मिला के जीव जानवर की चौरासी लाख हो गई। बाबा कहते इतनी नहीं होती सतयुग त्रेता में।
बाबा कहते हैं ये सारा बेहद का ड्रामा बाप बैठ समझाते हैं। बच्चों को बहुत दूरादेशी बनना है। अब हमें इतनी बुद्धि हमारी विशाल हो, दूरादेशी हो कि हम तीनों लोक तक समझ सके, इस हद बेहद के खेल को भी डिटेल में समझ सके और फिर इससे भी परे अपने घर की शांति को भी अनुभव कर सके। आगे तुमको कुछ भी पता नहीं था, मनुष्य होकर और नाटक को नहीं जानते हैं। अभी तुम समझते हो सबसे बड़ा कौन है। देखो मनुष्य को तो पूछो तो कोई भी बात में कहेंगे ये अनादि चला आ रहा है, ये बेअंत है, इसका अंत नहीं पा सकते। लेकिन बाबा अब हमें सारा खेल का सारी डिटेल बता रहे। कोई भी चीज़ अनादि नहीं है। कब से कौन सी बात शुरू हुई, कैसे द्वापर युग आया, बीच में रावण राज्य की प्रवेशता हुई, कब से लेकर विकार और दुख प्रारंभ हुए, और फिर बेअंत की भी बात बाबा समझाते कि यहाँ तो धरती आसमान है या जो भी है, तो उसको ये नहीं कहेंगे कि बेअंत है। हाँ चलो हमारे पास अभी वो मशीन नहीं है नापने की, लेकिन ये सब तो भौतिक है, इसका तो अंत है। लेकिन वास्तव में बेअंत क्या है? बेअंत तो पारभौतिक हमारा घर है। तो बाबा कहते हैं कि मनुष्य होकर नाटक को नहीं जानते, अभी तुम समझते हो सबसे बड़ा कौन है, है ना। जैसे आजकल तो दुनिया में परमात्मा, देवात्मा, धर्मात्मा सबको एक कर दिया, यहाँ तक कह दिया सब में भगवान है। लेकिन अब हम ये भी जानते हैं कौन सबसे बड़ा, तो सबसे नंबर वन कौन? शिव बाबा, फिर आकारी देवताएं, फिर साकारी देवताएं, ऊंचे ते ऊंचे भगवान। श्लोक भी गाते ऊंचा तेरा नाम, ऊंचा तेरा काम, ऊंचा तेरा धाम। फिर क्या सबको एक बना दिया, गा भी रहे हैं और फिर सब एक हैं, सब सर्वव्यापी हैं, ऐसा कर दिया। अब तुम्हारे सिवाय और कोई की बुद्धि में नहीं है, तुम्हारे में भी नंबरवार है। बाबा इतनी बातें समझाते तो हैं, पर बुद्धि में नंबरवार है। बाप हर हद और बेहद का दोनों राज समझाते हैं, उनसे पार कुछ भी है नहीं। वो है तुम्हारे रहने का स्थान, जिसको ब्रह्मांड भी कहते हैं। जैसे यहाँ तुम आकाश तत्व में बैठे हो, इनमें कुछ देखने में आता है क्या, है ना। बाबा कहते हैं आकाश तत्व तो चारों तरफ है, मुख के अंदर भी आकाश तत्व है। तो बाबा कहते हैं जैसे तुम अभी आकाश तत्व में बैठे हो, ऐसे परमधाम में ब्रह्म तत्व में बैठते हो।
रेडियो में कहते हैं आकाशवाणी। अब ये आकाश तो बेअंत है, अंत पा नहीं सकते, तो आकाशवाणी कहने से मनुष्य क्या समझेंगे? ये तो मुख है, ये है पोलार। बाबा कहते हैं ये अंदर जो आकाश तत्व है उससे वाणी निकलती है, मुख से वाणी निकलती है, ये तो कॉमन बात है। मुख से आवाज़ निकलता जिसको आकाशवाणी कहा जाता है। बाप को भी आकाश द्वारा वाणी चलानी पड़े। तुम बच्चों को अपना भी राज सारा बताया है, है ना। हमारा भी कैसे हम छोटे से बिंदी, उसमें इतना पाट भरा है, तुमको निश्चय होता है, है ना। बाबा ने जो आत्मा का, तीनों लोकों का, तीनों कालों का ज्ञान दिया, शिव बाबा के कर्तव्य गुणों का ज्ञान दिया, स्वरूप का ज्ञान दिया, अब हमें निश्चय होता है। है बहुत सहज, जैसे हम आत्मा हैं वैसे बाप भी परम आत्मा है, ऊंचे ते ऊंच आत्मा है ना। तो बाबा कहते हैं कितनी सिंपल बात है, जैसे हम आत्मा हैं बाबा परम आत्मा है, ऊंचे ते ऊंच। और ऊंचे ते ऊंच क्यों है? क्योंकि बाबा पुनर्जन्म में नहीं आते, तो वही जिन गुणों के हम स्वरूप हैं उनके वो सागर हैं। सबको अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। सबसे ऊंचे ते ऊंच भगवान, फिर प्रवृत्ति मार्ग का युगल मेरु है ना। फिर कौन है प्रवृत्ति मार्ग का युगल मेरु? ब्रह्मा बाबा मम्मा है ना, जिसको लक्ष्मी नारायण सतयुग में कहेंगे। फिर नंबरवार माला देखो कितनी थोड़ी है, फिर सृष्टि बढ़ते बढ़ते कितनी बड़ी हो जाती है, कितने करोड़ दानों अर्थात आत्माओं की माला है, है ना। जब परमधाम में माला है तो उसमें तो हर आत्मा का स्थान है, तो करोड़ों आत्माओं की दानों की माला है। ये सब है पढ़ाई, है ना, और पढ़ाई को तो बुद्धि में धारण करना पड़ता है। बाप जो समझाते हैं उनको अच्छी रीति बुद्धि में धारण करो। झाड़ की डिटेल तो तुम सुनते रहते हो, बीज ऊपर में है, है ना। परमधाम में देखो उल्टा झाड़, सब आत्माएं नीचे और बीज बाबा ऊपर। ये वैरायटी झाड़ है, इनकी आयु कितनी है? झाड़ वृद्धि को पाता रहता है तो सारा दिन बुद्धि में यही रहे। इस सृष्टि रूपी कल्प वृक्ष की आयु बिल्कुल एक्यूरेट है, है ना, बिल्कुल एक्यूरेट है, एक सेकंड भी इधर उधर हो नहीं सकता। पाँच हजार वर्ष से एक सेकंड का भी फर्क नहीं हो सकता। तुम बच्चों की बुद्धि में अब कितनी नॉलेज है, जो अच्छे मजबूत हैं। मजबूत तब होंगे जब पवित्र हो, क्योंकि मजबूत होते हैं जब ज्ञान की धारणा होती है। मैं कौन, मैं किसका, मेरा ड्रामा कितना कल्याणकारी है, है ना, मेरे स्वमान कितने ऊंचे हैं, ये धारण हो जाए तो मजबूती आए। और जितना पवित्र बनते योग बल से, उतना फिर धारणा के आधार से ज्ञान की मजबूती आती।
इस नॉलेज की धारणा करने के लिए सोने का बर्तन चाहिए। फिर ऐसा सहज हो जाएगा जैसे बाबा के लिए सहज है, है ना। फिर तो हर कर्म हमारा नॉलेजफुल पावरफुल हो जाए। फिर तुमको भी कहेंगे मास्टर नॉलेजफुल। फिर नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार माला का दाना बन जाएंगे, क्योंकि नॉलेजफुल है, पावरफुल है, तो हमारे एक्शंस भी है ना, कर्मों से कमाई होगी। और फिर बाबा कहते नंबरवार माला में पिरो जाएंगे। ऐसी ऐसी बातें बाबा बगैर कोई समझा न सके, क्योंकि त्रिकालदर्शी, त्रिलोकीनाथ या नॉलेजफुल तो एक बाबा ही है। ये आत्मा भी समझा रही है, ब्रह्मा बाबा भी बाबा जो समझाते उसको फिर अपने अनुभव के आधार से समझाते हैं। बाप भी इस तन द्वारा ही समझाते हैं, ना कि देवताओं के शरीर से। बाप एक ही बार आकर गुरु बनते। वैसे भी देखो भक्ति में भी कहते ब्रह्मा द्वारा स्थापना होते हैं, है ना। और ब्रह्मा को तो पुराना तन, सफ़ेद दाढ़ी, सफ़ेद मूछ, बड़ी आयु दिखाते हैं। क्यों? क्योंकि संगम युग में, कलयुग अंत में ब्रह्मा बाबा के तन से ही स्थापना होती है। कोई देवी देवताओं के तन से ज्ञान नहीं सुनाते। देवी देवताएं तो ज्ञान सुनकर ऐसे बनते हैं ना। तो बाबा कहते हैं बाप एक ही बार आकर गुरु बनते हैं, है ना, फिर वापस ले जाते हैं। बाकी पूरे कल्प में कोई लौटता नहीं है, सब नीचे आते हैं। जो धर्म पिताएं भी होते हैं वो अपने धर्म की आत्माओं को नीचे लाने के निमित्त बनते हैं, लेकिन गुरु तो एक ही है जो वापस ले जाता। फिर भी बाप को ही पाठ बजाना है, हर कल्प बाप ही बाप टीचर सतगुरु का पाठ बजाते हैं। पाँच हजार वर्ष बाद फिर आकर पाठ बजाएंगे। बाप समझाते ऊंचे ते ऊंच मैं हूँ, फिर है मेरू, है ना। क्योंकि देखो शिव बाबा आते हैं तो कौन है जो शिव बाबा का राइट हैंड बन सारी जिम्मेवारी निभाते, यज्ञ स्थापना का कार्य करते? मम्मा बाबा। तो बाबा कहते हर कल्प यही रहते हैं। जो आदि में महाराजा महारानी है, है ना। और मम्मा बाबा भी क्यों मम्मा बाबा ही बनते हैं? क्योंकि आदि के श्री लक्ष्मी नारायण वही हैं। वो फिर जाकर अंत में आदि देव आदि देवी बनेंगे। बाबा कहते ड्रामा में सब कुछ ऐसे नूंद है, ये सारा ज्ञान तुम्हारी बुद्धि में है। तुम कहाँ भी समझाओ तो वंडर खाएंगे, है ना। किसी को भी समझाओ, वही जो देवी देवता थे वही अंत में बाबा जब आते तो ब्राह्मण बनते, उन्हीं की बुद्धि में ये बात बैठती है, फिर वो पुरुषार्थ कर कर फिर से देवी देवता पद पा लेते।
ये तो ठीक बताते हैं, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप ही नॉलेजफुल है, उनके बगैर और कोई नॉलेज दे नहीं सकते, है ना। नॉलेज माना सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान, है ना। हर कोई तो बेअंत बेअंत कहता गया, बाबा ही आकर सारा ज्ञान सुनाते हैं। ये सब बातें धारण करनी है, परंतु बच्चों को धारणा होती नहीं है। है बहुत सिंपल, कोई मुश्किलात नहीं है। एक तो याद की यात्रा चाहिए इसमें, जो फिर पवित्र बर्तन में रतन ठहरे, है ना। कैसे होगी ज्ञान रत्नों की धारणा? जब याद में रहे और बुद्धि का बर्तन पवित्र बनाए। ये ऊंचे ते ऊंच रतन है। बाबा तो जोहरी था, बहुत अच्छा हीरा माणिक आदि आता था तो चांदी की डिब्बी में कपूस आदि में अच्छी रीति रखते थे, है ना। उन स्थूल रत्नों की भी कितनी कदर होती है। और ये जो ज्ञान रत्न है ये ऐसे ही किसी डिब्बी में थोड़ी रहेंगे, इसके लिए भी शुद्ध बुद्धि का बर्तन चाहिए। जो कोई भी देखे तो कहेंगे ये तो बड़ी फर्स्ट क्लास चीज़ है। ये भी ऐसे है, अच्छी चीज़ अच्छे बर्तन में शोभती है। तुम्हारे कान सुनते हैं, उनमें धारणा होती है। पवित्र होगा, बुद्धियोग बाप से होगा तो धारणा अच्छी होगी, वरना कान से सुनेगा दूसरे से निकाल देगा, धारण नहीं होगा, नहीं तो सब निकल जाएगा। आत्मा भी है कितनी छोटी, उनमें कितना ज्ञान भरा हुआ है, ये भी समझने की बात है कि इतनी छोटी सी आत्मा में सारे चौरासी जन्मों की रील भरी होती है। कितना अच्छा शुद्ध बर्तन चाहिए, कोई संकल्प भी ना उठे, उल्टे सुलटे संकल्प सब बंद हो जाने चाहिए। सिर्फ बुद्धि स्वच्छ होगी नहीं, जब योगी बने पवित्र बने तो बुद्धि के साथ साथ मन भी शांत हो जाता। तो ऐसे उल्टे सुलटे संकल्पों से फ्री जो मन है, जो स्वच्छ बुद्धि है, उसमें ज्ञान की धारणा होती। तो बाबा कहते सब तरफ से बुद्धि योग हटाना है। मेरे साथ योग लगाते लगाते बर्तन सोना बना दो जो रतन ठहर सके। फिर दूसरों को दान करते रहेंगे। भारत को महादानी माना जाता है, वो धन दान तो बहुत करते हैं, परंतु बाबा कहते ये है अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान। बाबा कहते धन दान करने वाले दानी कहला सकते हैं। महादानी माना जो अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान करे, और महादानी ही कल महाराजन महारानी बनेंगे। तो कैसे बनेंगे? जब अभी ज्ञान रत्नों को धारण करें, क्योंकि दान भी वही करेंगे जो अपने अंदर धारणा होगी।
देह सहित जो कुछ है वो सब छोड़कर एक के साथ बुद्धि का योग रहे, क्योंकि धारणा होगी तब तो दान होगा। हम तो बाप के हैं, इसमें ही मेहनत लगती है, है ना। क्योंकि ये जो देह और देह के संबंधों का भान और देह अभिमान, यही है जो बाप से बुद्धि योग लगने नहीं देता। तो मेहनत किस में है कि पक्का हो जाए मैं आत्मा हूँ और मैं हूँ ही बाबा का। एम ऑब्जेक्ट तो बाप बता देते, पुरुषार्थ करना तो बच्चों का काम है। अभी इतना ऊंच पद पा सकेंगे, है ना, अभी नहीं तो कभी नहीं। कोई भी उल्टा सुल्टा संकल्प व विकल्प ना आए, क्योंकि उल्टा सुल्टा संकल्प आता फिर कर्म में ले आते तो घाटा पड़ जाता। बाप ही नॉलेज का सागर हद बेहद से पार है, सब बैठ समझाते हैं, है ना। बाबा क्या नहीं समझाते हमें, है ना। सब कुछ बाबा, बाप टीचर सतगुरु एक ही है ना, सब कुछ समझाते हैं। तुम समझते हो बाबा हमको देखते हैं, परंतु हम तो हद बेहद से पार ऊपर चला जाता हूँ, मैं रहने वाला भी वहाँ का हूँ, तुम भी हद बेहद से पार चले जाओ। बाबा कहते मैं तो तुम्हें देखने नहीं आया, मैं तो तुम्हें यहाँ से वहाँ ले जाने आया हूँ। संकल्प विकल्प कुछ भी ना आए। हद बेहद से प्यार क्या है? संकल्प भी पूरे शांत शांति धाम है। इसमें मेहनत चाहिए, है ना। पुरानी दे देह दे अभिमान की जो परत है वो सारी गले योग बल से, तब जाकर तो हद बेहद से पार जाए। गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान बनना है। हाथ काटे दिल यार्डे, सब कुछ करते ट्रस्टी बन, बाबा की याद में रहना है। गृहस्थी तो बहुत है, गृहस्थी जितना उठाते उतना घर में रहने वाले बच्चे नहीं। सेंटर चलाने वाले, मुरली चलाने वाले भी नापास हो जाते हैं और पढ़ने वाले ऊंच चले जाते हैं, क्योंकि यहाँ तो ये बात है नहीं ना कि कहाँ कौन बैठा है, क्या करता है, उससे अंतर पड़ता है। आगे तुमको सब मालूम पड़ता जाएगा। बाबा बिल्कुल ठीक बताते हैं। हमको जो पढ़ाते थे उनको माया खा गई, महारथी को माया एकदम हप कर गई, है ना। ऐसा लगता था इतना बड़ा महारथी और माया एकदम हप कर दी, है नहीं, है ना। कैसे पता चलता है माया खा गई? जब छोड़ के चले जाते हैं, है ना। अगर ऐसे नहीं कहेंगे कि बैठा है और कहेंगे माया खा गई, नहीं, छोड़कर चला गया तो माया खा गई। मायावी ट्रेटर बन जाते, फिर क्या करते, रहेंगे, है ना, अपने वैसे तो ब्राह्मण दिखेंगे, लेकिन काम किसका करेंगे? रावण का। निंदा, अपमान, उल्टी बातें फैलाना, यही काम करते रहेंगे। विलायत में भी ट्रेटर बन पड़ते हैं ना, होंगे एक सेना के काम दूसरी सेना का करेंगे। तो यहाँ भी ईश्वरीय सेना में भर्ती हो, रावण की सेना का काम करते हैं। कहाँ कहाँ जाकर शरण लेते हैं, जो पावरफुल होते हैं उस तरफ चले जाते हैं, है ना। पावरफुल वैसे तो ताकत होती है, लेकिन घमंड इतना हो जाता है कि ट्रेटर बन पड़ते हैं। इस समय तो मौत सामने है ना, तो बहुत ताकत वाले पास आएंगे। अभी तुम समझते हो बाप ही पावरफुल है, है ना, चाहे कितनी भी किसी में ताकत हो, लेकिन उससे क्या, हम तो बाबा की शक्ति से चलने वाले हैं, तो हमारे सामने तो कोई पावरफुल नहीं। बाप है सर्वशक्तिवान, हमको सिखलाते सिखलाते सारे विश्व का मालिक बना देते हैं। और कितना पावरफुल है बाबा जो हमें विश्व का मालिक बना देते हैं। लेकिन कैसे? सिखला सिखला कर, जो जितना समझेगा धारण करेगा उतना विश्व का मालिक बनेगा। वहाँ सब कुछ मिल जाता है। और आत्मा जब सतोप्रधान होती तो सब कुछ मिल जाता, प्रकृति खुशी से झोली भर देती। कोई अप्राप्त वस्तु नहीं होती जिसकी प्राप्ति के लिए हम पुरुषार्थ करें। सतयुग त्रेता कोई पुरुषार्थ नहीं होता है ना। का, कोई काम करते हुए तो खेल पाल, कोई पुरुषार्थ नहीं है। वहाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं जो तुम्हारे पास ना हो। सो भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार पद पाते हैं। बाप बगैर ऐसी बातें कोई नहीं जानते। ये आदि मध्य अंत के राज तो बाबा ही सुनाते हैं। सब है पुजारी, भल बड़े बड़े शंकराचार्य आदि हैं, बाबा उन उन्हों की महिमा भी सुनाते हैं, है ना। बाबा कहते हैं भल संन्यास धर्म वाले हैं, बाबा तो महिमा करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि बाबा कहते हैं ये नहीं होते तो और तेज़ी से गिरावट होती। पहले पवित्रता की ताकत से भारत को बहुत अच्छा थमाने निमित्त बनते हैं ना, सो भी जब सतो प्रधान होते हैं। बाबा कहते हैं कि आजकल के सन्यासी की बात नहीं है, जब सन्यासियों में ताकत थी तो अपनी पवित्रता के बल से थमाते हैं भारत को। चढ़ती कला में तो नहीं ले जा सकते क्योंकि पतित पावन नहीं है, लेकिन पवित्र है तो थमाते ज़रूर हैं। अभी तो तमो प्रधान है, उनमें क्या ताकत रखी है? अभी तो कोई ताकत नहीं है। जब ताकत थी तो जंगल में रहते थे और जानवर आदि प्रकृति हो या गृहस्थ व्यवहार से जाने वाले भी उनको भोजन पहुंचाते थे, सब सुख देते थे। क्यों? ताकत थी। और अब तो है ना ताकत कुछ रही नहीं, अब तो तमो प्रधान है।
अभी तुम जो पुजारी थे सो फिर पूज्य बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। अभी तुम्हारी बुद्धि में सारा ज्ञान है, बुद्धि में धारणा रहे और तुम समझाते रहो। बाप को भी याद करो। बाबा कहते समझाओ, लेकिन पहले धारण करके समझाओ और फिर याद का जौहर भी हो, याद करके याद करते रहो। बाप ही सारे झाड़ का राज समझाते हैं। बच्चों को मीठा भी ऐसा बनने का है, युद्ध है ना। बाबा कहते हैं याद में, दैवी गुणों की धारणा में युद्ध है, है ना। इसीलिए पुरुषार्थ करते हैं और मायाजीत भी बनना है। माया के तूफान भी बहुत आते हैं, सब सहन करना पड़ता है, है ना। अगर क्या क्यों में गए, मैं तो इतना पुरुषार्थ करता हूँ, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, तो फिर फा हो जाएंगे। बाप की याद में रहने से तूफान सब चले जाएंगे। तूफान आया, आप याद में रहो, तूफान पार हो जाएगा। तूफान आया ही पार होने के लिए, लेकिन क्या क्यों किया, तूफान से लड़ा तो फिर तूफान उसको खींच कर ले जाता। हातिम ताई का खेल बताते ना, मूल हड़ा डालते थे तो माया चली जाती थी। हमें भी याद का मूल हड़ा डालना है। मूल हड़ा निकालने से ही माया आ जाती थी। छुई मुई होती है ना, छुई मुई का पौधा देखा है ना, हाथ लगाते ही बिल्कुल मुरझा जाता है। हाथ लगाओ तो मुरझा जाते हैं। ऐसा छुई मुई बनना है क्या? माया बड़ी तीखी है, इतना ऊंच पढ़ाई पढ़ते पढ़ते बैठे बैठे गिरा देती है। इसलिए बाप समझाते रहते, अपने को भाई भाई समझो तो फिर हद बेहद से पार चले जाएंगे। क्योंकि हद में तो भाई बहन हो सकते या देह के संबंध दिखाई देते, लेकिन भाई भाई समझें तो हद बेहद से पार चले जाएंगे। शरीर ही नहीं तो फिर दृष्टि कहाँ जाएगी, है ना। भाई भाई समझेंगे तो आत्मा समझने से परमधाम में बुद्धि जाएगी। इतनी मेहनत करनी है, सुनकर फा नहीं हो जाना, कहीं तो मुरली सुनकर ही थक जाते हैं। कल्प कल्प तुम्हारा पुरुषार्थ चलता है और तुम अपना भाग्य पाते हो। बाबा कहते इतनी मेहनत तुम्ही ने की है कल्प कल्प, तो अभी भी करें। बाप कहते पढ़ा हुआ सब भूलो, बाकी जो कभी नहीं पढ़े हो वो सुनो और याद करो। वो तो अभी बाबा ही सुना रहे हैं। उनको कहा जाता है भक्ति मार्ग। वो तो 2500 वर्ष से चला है, उसकी बातें तो सुनी है, की भी है और कुछ फल भी नहीं मिला। तुम राज ऋषि हो ना, है ना, राजाई पाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं, लेकिन है अभी सन्यासी वैरागी। जटाएं खुली हो और मुरली चलाओ। हाँ, दादियों को देखा है ना, जटाएं खुली और मुरली चल रही है।
साधु संत आदि जो सुनाते हैं वो सब है मनुष्यों की मुरली, ये है बेहद के बाप की मुरली, है ना। सतयुग त्रेता में तो ज्ञान की मुरली की दरकार ही नहीं, वहाँ ना ज्ञान की ना भक्ति की दरकार है। ये ज्ञान तुमको मिलता है इस संगम युग पर और बाप ही देने वाला है, क्योंकि एक बाप ही ज्ञान का सागर है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिक्के लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, बुद्धि में ज्ञान रत्नों को धारण कर दान करना है। हद बेहद से पार ऐसी स्थिति में रहना है जो कभी भी उल्टा सुल्टा संकल्प व विकल्प ना आए। हम आत्मा भाई भाई हैं, यही स्मृति रहे। माया के तूफानों से बचने के लिए मुख में बाप की याद का मूल हड़ा डाल लेना है। सब कुछ सहन करना है, छुई मुई नहीं बनना है, माया से हार नहीं खानी है। वरदान है सदा एक के स्नेह में समाये हुए एक बाप को सहारा बनाने वाले सर्व आकर्षण मुक्त भव। बाबा कहते जो बच्चे एक बाप के स्नेह में समाये हुए हैं वे सर्व प्राप्तियों में संपन्न और संतुष्ट रहते हैं। उन्हें किसी भी प्रकार का सहारा आकर्षित नहीं आकर्षित नहीं कर सकता। जब पेट भरा हो तो भोजन आकर्षित नहीं करता ना, ऐसे एक बाप से सर्व संबंध अनुभव करने वाले सर्व प्राप्ति संपन्न और संतुष्ट होते, फिर उनको बाहर की बातें आकर्षित नहीं करते। उन्हें सहज ही एक बाप दूसरा न कोई, ये अनुभूति होती है। उनका एक बाप ही संसार है। संसार माना जिसमें सर्व संबंध का सुख और सर्व प्राप्तियाँ हैं, और संसार के बाहर तो बुद्धि कहीं जा ही नहीं सकती। एक बाप द्वारा ही सर्व संबंधों के रस का अनुभव होता है। उनके लिए सर्व प्राप्तियों का आधार एक बाप है, है ना कि वैभव व साधन। इसीलिए वे सहज आकर्षण मुक्त हो जाते हैं। स्लोगन है, प्रकृति को पावन बनाना है तो संपूर्ण लगाव मुक्त बनो, क्योंकि सबसे पहले जिस प्रकृति से हमारा सबसे निकट संबंध है वो है ये शरीर।
ये शरीर क्या है? पांच तत्वों का एक पुतला है। तो इस पांच तत्वों के पुतले में जब हमारा लगाव ख़त्म हो, जब हम अपनी इंद्रियों में स्थित रहते, आत्मा बैठी तो शरीर में है, लेकिन इंद्रियों के भी लगाव से और इस शरीर के संबंध से, जो जिन संबंधियों से, देहधारियों से, वस्तुओं से हमारा संबंध है, उन सबसे जब लगाव मुक्त रहते, तब हम प्रकृति जीत बन सकते हैं। तो इसीलिए बाबा कहते देह देह के धर्मों, संबंधों और देह की इंद्रियों पर जीत पाते, तब प्रकृति जीत बन सकते। अच्छा, आज के अव्यक्त इशारे सुनते हैं। 6 नवंबर 2024 के अव्यक्त इशारे। सेवा में रहते कहाँ न्यारा बनना होता है और कहाँ प्यारा, इसके ऊपर विशेष अटेंशन दो। अगर प्यार से सेवा ना करो तो भी ठीक नहीं, और प्यार में फंसकर सेवा करो तो भी ठीक नहीं, है ना। ज़्यादा प्यारा माना लगाव हो जाता और ज़्यादा न्यारा किनारा करने का स्वरूप हो जाता, तो ना लगाव हो ना किनारा हो। प्यार से भी सेवा करें और प्यार में फंसे भी ना। तो प्यार से सेवा करो लेकिन न्यारी स्थिति में स्थित होकर करो, तब सफलता होगी। पहले न्यारा हो जाओ फिर प्यार से सेवा करो। अगर मेहनत के हिसाब से सफलता कम मिलती है तो ज़रूर प्यारे और न्यारे बनने के बैलेंस में कमी है। सुना, सेवा में सफलता नहीं मिलती तो इस बैलेंस पर विशेष अटेंशन दें। अच्छा, ओम शांति।